मित्रो नमस्कार सिद्ध आयवेज चैनल पर आपका स्वाकत है और लीजिए एक महत्वपून जानकारी पेट के रोगों से संबंदित देखिए मैं देखता हूँ प्रतेक रोग पेट से ही सुरू होता है और प्रतेक व्यक्ति किसीने किसी रूप से पेट के रोगों से पीड चाहे पूरा दिन गुजर जाए उनको खाना खाने की इच्छा ही नहीं होती तो यह एक भारी समस्या है जब आप खाना खाएंगे ही नहीं तो आपको सरीर में लगेगा क्या और आपके स्वास्त में वरधी होगी कैसे और आप अपना प्रती दिन का कारिये सुचारू रू कि वेजी इंग्रेडियंट क्या था उसकी मात्रा क्या थी और इस सबसे पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें जो भाई बैन हमसे नहीं जुड़े हैं वे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि बार-बार उनको वी पर आपको आते हैं आपको इसमें लेना है सब से पहले अजल्ए और और ऊच्षी तरह से अपहले दो करके अच्छीतर साफ कर लीजिए और उसको सुखा लीजिए धूपमर यहापको लेना है तो गरام अजल्एस्वाइन सो गराम और इसके पश्याज दूसरा जो सफेद जीरा जू हमारी सीजे मरें कामम काम में फिर्षिप नीजय पंपनरी वहाथ और इसको यह जो फॉर्ट मं मिगारें । तरह नहीं है थे đã रिष्फट पीचने में ऑर इस जो- और काम्याद होगा ये और तीसरा ingredient है इसमें सेंधा नमक 20 गराम और काला नमक 20 गराम ये दोनों नमक आपस में mix कर लें इनको आपस में कूट करके पीस करके बारिक कर लें और 5 गराम हिंग लेना है बढ़िया हिंग होना चाहिए जिसमें अच्छी खुश्बू हो और असली ह तो इन अजवायन और जीरा इनको कूट करके आप महीन चूण बना लिजे और इसमें फिर नमकों मिलाए और हिंग को शुद्ध घी में भून करके तब उसको बारिक पीसे और संपूर्ण चूण में mix कर दीजिए अब इसकी मात्रा कितनी लेनी है आप इसको खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं और खाना खाने के पस्चात भी ले सकते हैं और मात्रा आयू अनुसार और रोग की इस्तिति के अनुसार निर्दारित की जाती है वैसे एक व्यस्क व्यक्ति के लिए एक चम्मच की मात्रा यानि लगबग 5 गराम की मात्रा आप ले सकते हैं और दिन म इस प्रकार से आप इस सुनुस्के से लाब उठा सकते हैं और आपका स्वास्त में वरद्धी होगी अंत में एक बार फिर आप से रिक्वेस्ट करता हूं चैनल को सब्सक्राइब अवस्या करते जाएं और बेल आइकान भी दबाएं आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमाश स्टार इस थीर को ओडू ओसरुट करते डिवया खसक्राड़ में ग 1 पार आपका बहुत बाले आपका सिभाद कर भीजा भीुर बहुत से